हाय एवरीवन, स्वागत है इस नए वीडियो में। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारा नए नए वीडियो आप पहुंचता रहे। आज हम बात करने वाले हैं zace_L_Capsules के बारे में। इसका ब्रांड नेम zace_L है। सबसे पहले हम इसका बात करेंगे, यह इंडिको, इंडिको फार्मासिस्ट द्वारा उपस्थित है। इस ये एक स्ट्रिप में 10 कैप्सूल का स्ट्रिप आता है। इसमें 10 कैप्सूल है। एक स्ट्रिप का प्राइस है एम आर पी एक सौ बीस रुपया है। इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट मई 2022 है। एक्सपायरी डेट अक्टूबर 2023 है। हम बात करेंगे इसका कॉम्बिनेशन के बारे में। इसका कॉम्बिनेशन है lycopene vitamin and mineral capsule है। बात करेंगे ये किस काम में आता है, इसका डोजेज क्या है, किसको दे सकते हैं, किसको नहीं दे सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं zace_L_Capsules के बारे में। यह zace_L_Capsules जिसको भूख नहीं लग रहा है, ताकत कमजोरी है, उसको दे सकते हैं। ताकत वाला कैप्सूल है। जिसको विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है उस, उस व्यक्ति को यह कैप्सूल दे सकते हैं। जिस व्यक्ति को जीभ में फोड़ा फुंसी हो गया है उसको दे सकते हैं ये कैप्सूल। इसमें मिला हुआ है। विटामिन डी थ्री है, विटामिन बी ट्वेल्व है, विटामिन बी सिक्स है, सोडियम सेलेनेट है, क्रोमियम क्लोराइड है, कई प्रकार का कंपोजिशन में मिला हुआ है इसमें।
जिस व्यक्ति का पैर में झनझनाहट टटैनी रहता है उसको व्यक्ति को दे दे सकते हैं। यह zace L सिरप ताकत की कैप्सूल है। अब हम बात करेंगे किसको नहीं दे सकते हैं, किसको डोज, कितना डोज दे सकते हैं। यह कैप्सूल सभी के लिए सेफ है। जिस व्यक्ति का उम्र अठारह से अठारह प्लस है, उस व्यक्ति को यह कैप्सूल सुबह शाम दे सकते हैं। जिस व्यक्ति का अठारह से कम उम्र वाले व्यक्ति को दिन में एक गोली रोज एक गोली दे सकते हैं। यह कैप्सूल प्रेगनेंसी में भी सेफ है। प्रेगनेंसी महिला को भी दे सकते हैं यह कैप्सूल।